नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि पेंटोडैक DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है. पेंटोडैक DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और पेंटोडैक DSR कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? पेंटोडैक DSR कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है. पेंटोडैक DSR कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर पेंटोडैक DSR कैपसूल का उप्योग किया जाता है. Pentonet DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Pentodac DSR Capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये Side Effects ना हो इसलिए आपका Dr. Pentodac DSR Capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Pentodac DSR Capsule का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Ulcer, Acid Reflux और Jolinger-Ellison Syndrome को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है Jolinger-Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है Pentodac DSR एक ब्रैंड नेम है Pentodac DSR Capsule के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Pentodac DSR Capsule के अंदर Salt Composition Pantoprajol और Domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Pentodac DSR Capsule की वज़े से क्या Side Effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Pentodac DSR Capsule की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Pentodac DSR Capsule की वज़े से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्त होने की समस्या हो सकती हैं इसके अलावा Pentodac DSR Capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं लंबे समय तक Pentodac DSR Capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Pentodac DSR Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना Pentodac DSR Capsule को दो सब्ताह से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Pentodac DSR Capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर्व अंदर से खोखली हो जाती है Pentodac DSR Capsule की वज़से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब Pentodac DSR Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pentodac DSR Capsule को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की पेंटोडैक DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर पेंटोडैक DSR कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं पेंटोडैक DSR कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए पेंटोडैक DSR कैपसूल की खुराक उम्र, शरील के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको पेंटोडैक DSR कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं पेंटोडैक DSR कैपसूल को ले सकती है या नहीं वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए पेंटोडैक DSR कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है